हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Dr shan healthcare में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ल्यूकोरिया के बारे में। तो इसको दोस्तों धात और safed pani के नाम से भी जाना जाता है। ठीक, ये दोस्तों एक बहुत ख़तरनाक बीमारी होती है। अगर इसका सही समय पर सही इलाज नहीं किया गया तो ये शरीर को धीरे-धीरे एकदम से खोखला करता चला जाता है। तो दोस्तों इसके लिए हम आपको एक ऐसी दवा के बारे में बताने वाले हैं जिसका यूज अगर आप करते हैं तो गारंटी के साथ दोस्तों हम बता रहे हैं कि आपको चाहे जितने दिन से भी प्रॉब्लम हो वो आपको 1 हफ्ते या फिर 2 हफ्ते में एकदम से ठीक हो जाएगा, एकदम जड़ से ठीक हो जाएगा। ये दोस्तों लड़की, लड़के और औरतों को होता है। ये दोस्तों युवा अवस्था में ज़्यादातर होता है। और अब जान लेते हैं ये किस कारण से होता है। ये दोस्तों शरीर में पोषण की कमी, शारीरिक कमजोरी, खून की कमी के कारण से होता है, या, या फिर ज़्यादा तला हुआ चीज़ें या फिर मसालेदार चीज़ें ज़्यादा खाने के कारण होता है, या फिर जिनको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम रहती है ये उनको होता है, या फिर जो लोग ज़्यादा यौन संबंध करते हैं ये उसके कारण होता है, या फिर शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता का कमज़ोर हो जाने के कारण होता है और अत्यधिक तनाव के कारण होता है। तो दोस्तों ये कुछ कारण होते हैं जिनकी वजह से ये प्रॉब्लम होती है। ठीक, तो दोस्तों इसके लिए हम आपको दवा के बारे में बताएंगे और इस दवा को हमने अपने पेशेंट को भी दिया है और उनको आराम भी हुआ है। तो दोस्तों हम आपको पहले दवा के बारे में बताएंगे और उसके बाद इसको खाना कैसे है इसके बारे में बताएंगे और इसमें परहेज क्या रखना है उसके बारे में बताएंगे। ठीक, तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना है, कोई भी पॉइंट को मिस नहीं करना है, आपको हर एक पॉइंट को अच्छी तरह से समझना है। ठीक, तो दोस्तों आपको डेकाडोराबोलिन 50 एम जी का 3 इंजेक्शन ले लेना है और इसको आपको 5-5 दिन बाद लगवाना है और इस इंजेक्शन को आपको केवल शाम को ही लगवाना है। ठीक, ये इंजेक्शन दोस्तों आपको हर जगह हर मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा।
और आपको 10 कैप्सूल न्यूरोकाइंड गोल्ड, ठीक, और 10 कैप्सूल पेंटाप DSR ले लेना है। और अगर आपको इसके दौरान शरीर में कहीं भी दर्द रहता है तो आपको ज़ीरो ज़ीरो डाल SP ले लेना है। और अगर दर्द रहता है तो आपको फ्लेक्सान टैबलेट या फिर अल्ट्रासेट टैबलेट ले सकते हैं, ठीक। ये आपको 10 टैबलेट ले लेना है और आपको 20 टैबलेट न्यूरोकाइंड फोर्ट ले लेना है। तो चलिए दोस्तों, अब इसको खाना कैसे है इसके बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों न्यूरोकाइंड गोल्ड कैप्सूल को और पेंटाप DSR capsule को आपको केवल दोपहर में रोज़ खाना है, ठीक। और न्यूरोकाइंड फोर्ट टैबलेट को आपको सुबह शाम खाना खाने के बाद एक गोली खा लेना है। और अगर आपको शरीर में दर्द रहता है तभी आपको दर्द वाली दवा को खाना है, नहीं तो नहीं खाना है, ठीक। तो दोस्तों इसके साथ आपको एक देसी दवा का भी यूज करना है, ठीक। तो जान लेते हैं वो क्या है, ठीक। तो दोस्तों जो देसी बबूल का पेड़ होता है उसकी पत्ती को पीस कर पीना है, या फिर आपको शीशम का पेड़ मिल जाता है तो उसकी पत्ती को पीस कर पीना है। तो इसको कैसे पीना है दोस्तों, अब हम इसके बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों आपको चाहे शीशम की पत्ती मिले या फिर बाबुल की पत्ती मिले, आपको इनमें से एक ही लेना है, ठीक। तो अगर आप शीशम की पत्ती ले रहे हैं तो आपको कम से कम 20 या 25 पत्ती को तोड़ लेना है, ठीक। और जैसे बाबुल की पत्ती लेते हैं तो आपको आधी मुट्ठी पत्ती तोड़ लेना है और आपको उसको पीस लेना है। पीसने के बाद आपको उसमें आधा चम्मच मिश्री पीसी हुई मिला लेना है और आपको इसे सुबह में 6 से 7 बजे के बीच में पी लेना है। और ध्यान रहे दोस्तों, आपको इसे पीने के एक घंटे बाद ही कुछ खाना रहेगा, ठीक, या फिर आप एक घंटे बाद ही कुछ खा सकते हैं। और आपको पाँच केले दिन भर में ज़रूर खाने हैं, ठीक। दो केले सुबह खा सकते हैं, एक केले दोपहर में खा सकते हैं और दो केले शाम को सोते समय खा सकते हैं। ये दोस्तों आपको रोज़ खाना है अगर हो सके तो। तो दोस्तों पत्ती को अगर आप पी रहे हैं तो आपको केवल सुबह ही पीना है, ठीक। आपको एक ही टाइम सुबह ही केवल पीना रहेगा, ठीक। तो दोस्तों इसमें परहेज क्या रखना है इसके बारे में जान लेते हैं, क्योंकि दोस्तों क्योंकि दोस्तों इसमें परहेज रखना बहुत ही ज़रूरी होता है, ठीक। तो दोस्तों इसमें परहेज क्या रखना है, चलिए हम इसके बारे में जान लेते हैं। तो नंबर एक दोस्तों, आपको चावल बिल्कुल भी नहीं खाना है, ठीक। और नंबर दो, आपको मसालेदार चीज़ें बिल्कुल भी नहीं खानी है, जैसे कि मांस, मछली, अंडा या फिर चाहे जो भी चीज़ हो मसालेदार, तो आपको कुछ भी नहीं खाना है, ठीक। नंबर तीन, आपको दूध को भी नहीं पीना है। और नंबर चार, आपको शारीरिक संबंध बिल्कुल भी नहीं बनाना है इस दौरान, ठीक। तो दोस्तों ये परहेज आपको केवल एक महीने करना है। तो दोस्तों मैं गारंटी के साथ बता रहा हूँ कि आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो जल्द से जल्द ठीक हो जाएगी और जड़ से ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों अगर आपको इसके बारे में और अच्छी तरह से जानना है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम आपको इसके बारे में और बेहतर तरीके से बताएंगे। तो दोस्तों अगर आपको इसी तरह हेल्थ से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए ताकि हम जो नया वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।
खाने में दोस्तों आप सुबह शाम केवल अरहर की दाल और रोटी खाना है और हरी सब्जी का यूज ज़्यादा करना है और जब भी आप खाना खाएं सलाद ज़रूर खाएं, ठीक। और आपको दोस्तों ये केवल दो हफ्ते तक ज़रूर से ज़रूर करना है, ठीक।